फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे mtar के आईपीओ की। mtar के आईपीओ ने रिकॉर्ड कायम कर दिया है। पिछले तीन साल में सबसे ज़्यादा भरने वाला आईपीओ बन गया है mtar का आईपीओ। बहुत ही ज़बरदस्त रिस्पांस मिला है पब्लिक का और उसके पीछे वजह है कंपनी का कारोबार। mtar इसरो और डीआरडीओ को सर्विस प्रोवाइड करती है। बहुत ही रेपुटेड और बड़ी कंपनी है mtar और इस वजह से लोगों का भरोसा है mtar पे और इस वजह से सब्सक्राइब हो गया है 200 गुना। बहुत ही ज़बरदस्त। 2017-18 के बाद आज तक कोई आईपीओ इतना ज़्यादा सब्सक्राइब नहीं हुआ है। तो आगे क्या है इसकी लिस्टिंग और कितना इसमें प्रॉफिट मिल सकता है और क्या है इसका ग्रे मार्केट में प्रीमियम चल रहा है, जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। और आपको इसमें कितना प्रॉफिट आगे जाके मिल सकता है और क्या इसको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करके रखना चाहिए, सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिल जाएगी। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बनाए पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल Online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, mtar का आईपीओ 200 गुना सब्सक्राइब हो गया है। mtar technologies 597 करोड़ रुपए के आईपीओ को निवेशकों का शानदार रिस्पांस मिला है। कंपनी का इशू बिडिंग के अंतिम दिन यानी फ्राइडे को 200 गुना ज़्यादा सब्सक्राइब हो गया है। इससे पहले मिसेस बेक्टर्स का आईपीओ अंतिम दिन 197.95 गुना भरा था और पिछले तीन सालों में सबसे ज़्यादा भरने वाला ये आईपीओ का बन गया है mtar का। और ग्रे मार्केट में mtar के आईपीओ के शेयर की प्राइस 85% प्रीमियम पर चल रही है। ग्रे मार्केट में mtar के टैक्स शेयरों की प्राइस पचासी प्रतिशत ऊपर चल रहा है, यानी इसमें लिस्टिंग के दिन ही निवेशकों को अच्छी खासी कमाई हो सकती है, यानी लगभग डबल लिस्टिंग की पूरी संभावना बन रही है। हाल के आईपीओ की बात करें तो हेरम्बा और रेलटेल ने भी निवेशकों को झोली भरी है, लेकिन मिसेस बेक्टर इशू प्राइस की तुलना में हिसाब से लोगों को रिटर्न नहीं दिया था और मिसेस बेक्टर से लोगों को मायूसी मिली थी। mtar का 72.6 लाख शेयर बेच रही है mtar, जबकि उसको 145.79 करोड़ शेयरों के लिए एप्लीकेशन मिले है। कंपनी को रिटेल इन्वेस्टर से 28.4 गुना सब्सक्राइब हुआ है और क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर से 165 गुना सब्सक्राइब मिला है और नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर से अपने रिजर्व कोटे के मुकाबले 650.79 गुना शेयरों के लिए अप्लाई किया है, यानी बहुत बड़ी अप्लाई मिली है। नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर से बहुत बड़ी बिडिंग मिली है इनको। कंपनी ने मंगलवार को एंकर इन्वेस्टर से 179 करोड़ रुपए जुटाए थे। और फ्रेंड्स, कंपनी आईपीओ में 123.52 करोड़ रुपए के करीब 21,48,149 फ्रेश इक्विटी शेयर ऑफर कर रही है और इसमें उसके शेयर होल्डर भी 473 करोड़ रुपए के करीब 82,24,270 इक्विटी शेयर बेच रहे हैं। कंपनी ने इशू के लिए 574 से लेकर 575 का प्राइस बैंड तय किया है और कंपनी फ्रेश शेयरों की बिक्री से हासिल रकम कर्ज चुकाने में और लॉन्ग टर्म वर्किंग कैपिटल की जरूरत को पूरी करने में खर्च करेगी। mtar का इशू पहले दिन ही सब्सक्राइब हो गया था, पूरा भर गया था।
और इससे पहले सबसे ज़्यादा भरने वाले जो आईपीओ उसका रिकॉर्ड 2017 में आए सालासर टेक के आईपीओ का है, जो 273 गुना सब्सक्राइब हुआ था। उसके बाद अपोलो माइक्रो का नंबर है जिसका 2018 में आया था और आईपीओ 248 गुना भरा था, जबकि 2017 में आए एस्ट्रॉन पेपर का आईपीओ 241 गुना भरा था 241 गुना भरा था और 217 में ही कैपेसिट इंफ्रा का आईपीओ 183 गुना और उसी साल आए बीएसई की सब्सिडरी सीडीएसएल का आईपीओ भी 170 गुना सब्सक्राइब हुआ था। और फ्रेंड्स 2019 में आया उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस और 2018 में आया अंबर इंटरप्राइजेस का आईपीओ भी 165 गुना सब्सक्राइब हुआ था। 2007 में आया रेलिगेयर आईपीओ 160 गुना सब्सक्राइब हुआ था। और इस साल ऐसे तीन आईपीओ है जो डेढ़ सौ गुना से ज़्यादा भरे हैं, जिसमें हैप्पीएस्ट माइंड है 150 गुना सब्सक्राइब हुआ था, मझगांव डॉक 157 गुना और बर्गर किंग 156 गुना सब्सक्राइब हुआ था। तो इस तरह से बहुत ही शानदार तरीके से सब्सक्राइब हुआ और काफ़ी दिनों के बाद, यानी इस साल ये नए साल में 2021 में सबसे ज़्यादा सब्सक्राइब होने वाला आईपीओ बन गया है और इसकी लिस्टिंग डबल होने की पूरी संभावना बन रही है और ग्रे मार्केट में प्रीमियम भी 85 परसेंट चल रहा है। तो बहुत ही शानदार आईपीओ है और अगर आपको इसमें शेयर अलॉट हो जाते हैं तो आपको इसको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करके रखना चाहिए और ये आपको आगे भी आपको अच्छी कमाई दे सकता है कि बहुत ही शानदार इसका भविष्य लग रहा है और जिस तरह से कंपनी काम कर रही है उसकी कंपनी के कारोबार को देखते हुए इसको लॉन्ग टर्म में होल्ड करने के लिए आपको ज़रूरी बन जाता है ये स्टॉक। लेकिन फ्रेंड्स साथ में एक और बात भी है, अगर आपका नज़रिया सिर्फ आईपीओ में कमाने का है तो उसके लिए आपको क्या करना चाहिए, जो भी आपका प्रॉफिट है उसको रख के बाकी का जो भी आपका इन्वेस्टमेंट है उसको निकाल लेना चाहिए, ताकि जो भी आपका प्रॉफिट है वो आपको आगे और प्रॉफिट देता जाए। तो ऐसी आपको स्ट्रेटेजी अपनानी चाहिए आईपीओ के दौरान। कभी भी आप आईपीओ में अप्लाई करते हो तो आपका जो प्रॉफिट है उसको वहाँ रख लेना चाहिए और बाकी का इन्वेस्टमेंट वापस बाहर निकाल के दूसरे आईपीओ में अप्लाई करना चाहिए। तो इससे आपका जो प्रॉफिट है वो लगातार आगे बढ़ता रहेगा और आपका इन्वेस्टमेंट उसमें एक रुपया भी नहीं लगेगा और इस स्ट्रेटेजी से आपको लगातार आपकी इन्वेस्टमेंट बढ़ती जाएगी। फ्रेंड्स mtar technologies के बारे में बात करें तो यह एक एनर्जी, स्पेस, न्यूक्लियर और डिफेंस सेक्टर में काम करने वाली एक प्रमुख सर्विस प्रोवाइड करने वाली कंपनी है। और इसके क्लाइंट की बात करें तो इसमें बहुत बड़े बड़े नाम है, जैसे इसरो है, डीआरडीओ है और वर्ल्ड क्लास सर्विस प्रोवाइड करने में कंपनी बहुत आगे है। और friends, Indian space programme, Indian civilian nuclear power programme जैसे कई कार्यक्रम इस कंपनी के द्वारा प्रायोजित किए गए हैं। और हैदराबाद स्थित इस कंपनी ने बहुत ही प्रसिद्धि हासिल की है। शुरुआत से इस कंपनी ने हर पहलू में लगातार अपनी ग्रोथ हासिल की है और कंपनी लगातार प्रॉफिट मेकिंग कंपनी बनी हुई है। mtar technology का, काफ़ी लंबे समय से बिजनेस में है। इसके अलावा यह कुछ बड़े प्रोजेक्ट का हिस्सा भी रही है।
इसने इंजीनियरिंग सेक्टर में एक मुकाम हासिल किया है, जो इसके ग्राहकों के लिए बीच लोकप्रिय और विश्वसनीय इसको बनाता है। इसने अलग अलग क्लाइंट बेस के साथ काफ़ी काम किया है इस और इनके यही इनकी सफलता का मुख्य कारण है। कंपनी ने अपने विविध पोर्टफोलियो के साथ कॉम्प्लेक्स पोर्टफोलियो और प्रभावशाली मैन्युफैक्चरिंग और कैपेबिलिटीज से निपटने में विशेषता हासिल की हुई है। कंपनी की कुल आय दिसंबर 2019 में 185.91 करोड़ से बढ़कर 2020 में 177.99 करोड़ तक पहुंच गई है और कंपनी लगातार अपनी प्रॉफिट को बढ़ा रही है। कंपनी अपने कामकाज को सेवन अलग अलग मैन्युफैक्चरिंग यूनिट से ऑपरेट करती है। इसके अतिरिक्त इसकी एक्सपोर्ट ओरिएंटेड यूनिट भी है, जिसे आमतौर पर ई ओ यू कहा जाता है। इसके और इनके हर सेगमेंट की क्षमता और फंक्शन ज़बरदस्त और पूरी तरह से सुसज्जित है। फ्रेंड्स, आज आईपीओ क्लोज हो चुका है और इसकी अलॉटमेंट होगी 10 मार्च को और 12 मार्च को अगर आपको आईपीओ अलॉट हो गए तो ठीक है, वरना 12 मार्च को वापस आपको आपका रिफंड आपका मिल जाएगा और 15 मार्च को आपके demate account में क्रेडिट हो जाएंगे आपके शेयर जो अगर आपको अलॉट हुए तो। और फिर इसकी लिस्टिंग होगी 16 को, यानी 16 मार्च को लिस्टिंग होगी 10 बजे के करीब। तो अगर आपको शेयर अलॉट हुए तो आपको लिस्टिंग के समय अगर आप चाहो तो लिस्टिंग गेन के तहत उनको बेच के आप प्रॉफिट कमा सकते हो, या फिर आप उनको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करके रख सकते हो ताकि आने वाले समय में आपको और अच्छा प्रॉफिट मिल सके, या फिर अपना प्रॉफिट रख के बाकी के शेयर बेच दे। तीनों में से कोई भी तरीका आप अपने हिसाब से अपना सकते हैं, लेकिन बहुत ही शानदार कंपनी है, इस पर आपको भरोसा करना चाहिए और आने वाले समय में ये आपको मालामाल कर सकती है। तो डेट का आप ध्यान रखें, उसके हिसाब से आपको अपनी स्ट्रेटेजी अपनानी चाहिए। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंस एडवाइजर से एक बार एडवाइस ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने ये वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया है। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.